नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत ने दो नई भर्तियों को मंजूरी प्रदान की है। एक तो चर्चा हमारी इस वीडियो में दोनों भर्तियों को लेकर रहेगी कि कौन सी ये दो भर्तियां हैं और इनके विज्ञापन जल्द आने वाले समय में जारी होंगे, और इसी के साथ एक भर्ती का नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है, उस पर भी हम वीडियो में आगे चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इन दो भर्तियों को लेकर। तो ये आज का अपडेट आप देख सकते हैं। परिवहन विभाग में होगी एक सौ इक्यासी उप निरीक्षकों की भर्ती, एसआई जिनको बोलते हैं, और ये भर्ती होगी परिवहन विभाग में। आज ही का अपडेट है। आगे आप देखिए इस अपडेट में क्या जानकारी दी गई है। परिवहन विभाग में जल्द ही एक सौ इक्यासी मोटर वाहन उप निरीक्षकों की भर्ती होगी। परिवहन विभाग के प्रस्ताव को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मंजूरी दे दी है। ठीक है, ये पूरा अपडेट आप देख सकते हैं, इस तरह से है और आज ही का अपडेट है। और यहाँ पर आप बिल्कुल साफ-साफ शब्दों में आप देख सकते हैं, परिवहन विभाग के प्रस्ताव को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मंजूरी दे दी है। अब देखिए, मुख्यमंत्री ने अपनी बजट घोषणा दो हज़ार उन्नीस-बीस में परिवहन विभाग में मोटर वाहन उपनिरीक्षकों के एक सौ चार पदों पर भर्ती की घोषणा की थी। हाल ही में हुई पदोन्नति में पिचहत्तर मोटर वाहन उपनिरीक्षकों का प्रमोशन होने के बाद पद रिक्त हुए थे। इन पदों को मिलाकर विभाग ने एक सौ इक्यासी पदों पर भर्ती का प्रस्ताव वित्त विभाग को भेजा था। तो एक तो ये परिवहन विभाग का अपडेट था। दूसरा अपडेट आप देखिए क्या है, मूल्यांकन अधिकारियों के छः पदों की भर्ती को मंजूरी। अब देख लीजिए, दोनों पद के नाम आपके सामने हैं। एक तो है परिवहन विभाग में उपनिरीक्षक और एक मूल्यांकन अधिकारियों की छः पदों की भर्ती की मंजूरी, यानी मूल्यांकन अधिकारियों की भी भर्ती होगी और ये आयोजना विभाग में भर्ती होगी। देख लीजिए आगे क्या कहा गया है। मुख्यमंत्री ने आयोजना विभाग में मूल्यांकन अधिकारियों की छः पदों पर सीधी भर्ती के लिए भेजे गए प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और इनमें चार पद सामान्य वर्ग, एक पद अनुसूचित जनजाति और एक पद आर्थिक कमजोर वर्ग का होगा। तो ये तो बात थी दो नई भर्तियों को जिनको गहलोत साहब ने मंजूरी दे दी है। अब बात करते हैं जिसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है एक भर्ती का। ये देखिए, ये नोटिफिकेशन जारी हो गया था उन्नीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को। क्या नाम है, कौन सी ये भर्ती है, उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा। यहाँ देखिए, कनिष्ठ विधि अधिकारी, जूनियर लीगल ऑफिसर के पदों पर ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। एक सौ छप्पन पद इस भर्ती में रखे गए हैं। टीएसपी नॉन टीएसपी दोनों में वर्गीकरण किया गया है। देख लीजिए, एक सौ पैंतालीस और ग्यारह पद हैं। अब इसकी क्वालिफिकेशन के बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा और कौन-कौन इसमें एलिजिबल रहेंगे उस पर भी हम बात करेंगे। ये देखिए, अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता, यहाँ पे देखिए law graduate from a university law in India और इट्स इक्विवेलेंट, यानी आपका विधि में स्नातक होना चाहिए। लॉ ग्रेजुएट अगर आप हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। और कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए आपको, राजस्थानी कल्चर ये तो सभी जानते हैं, ठीक है। आवेदन कौन कर पाएंगे? अंतिम वर्ष में सम्मिलित हुआ हो या सम्मिलित होने वाला हो, लेकिन एग्ज़ाम से पहले, यहाँ देखिए एग्ज़ाम की बात नहीं की गई है, किंतु उसे आयोग द्वारा साक्षात्कार से पूर्व शैक्षणिक अर्हता अर्जित करने का सबूत देना होगा, ठीक है। पे ग्रेड काफ़ी अच्छी है, मिनिमम एज 21 साल इसमें रखी गई है, ठीक है, और मैक्सिमम 40 ईयर। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए आवेदन की डेट, एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में जानकारी दी गई है। देखिए चयन किस प्रकार से होगा। अभ्यर्थियों का चयन प्रतियोगी परीक्षा एवं साक्षात्कार के माध्यम से किया जाएगा। परीक्षा तिथि की घोषणा यथासंभव यथासमय कर दी जाएगी। अब देखिए आवेदन विधि, आवेदन विधि के बारे में बात करते हैं। 26 सितंबर 2019 से आवेदन होंगे, 25 अक्टूबर 2019 तक 12 बजे तक इसमें आवेदन चलने वाले हैं, तो ध्यान रखिएगा। जो भी इसके लिए एलिजिबल है आवेदन कर सकते हैं। और बाकी सब जानकारी वही है, और नोटिफिकेशन आप आरपीएससी की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।